Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं cloud computing को। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को। तो देखिए, cloud computing अगर हम बात करें तो cloud computing जो है वो एक तरीके की ऐसी सर्विस है जहाँ पे कि आप डेटा को स्टोर और एक्सेस कर सकते हैं और साथ ही साथ जो कंप्यूटिंग सर्विसेज होती हैं उनको भी आप एक्सेस कर सकते हैं ओवर द इंटरनेट. मतलब कि इंटरनेट पे आप जो है डेटा स्टोर भी कर सकते हैं, डेटा को एक्सेस भी कर सकते हैं और जो कंप्यूटिंग सर्विसेज होती हैं डिफरेंट टाइप की उनको भी आप इंटरनेट से एक्सेस कर सकते हैं। अब जो कंप्यूटिंग सर्विसेज हैं वो क्या-क्या हो सकती हैं, जैसे कि अगर आप चाहें तो कोई भी कंप्यूटर हार्डवेयर को एक्सेस कर सकते हैं, किसी भी डेटाबेस को एक्सेस कर सकते हैं, या फिर आप अपना डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं, मतलब कि डेटा को स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरीके से जब आप डिफरेंट रिसोर्सेज को इंटरनेट की हेल्प से एक्सेस करते हैं तो इसी को बोला जाता है cloud computing. यहाँ पे देखिए, आपके कंप्यूटर पे ज़रूरी नहीं कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो या कोई हार्डवेयर जो है आपके कंप्यूटर पर ना हो, तो आप उसको इंटरनेट की हेल्प से एक्सेस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपको कोई गेम खेलना है और मान लीजिए आपका जो कंप्यूटर है वो इतना कैपेबल नहीं है कि वो उस गेम को प्ले कर सके, तो आप क्या कर सकते हैं, उस गेम को ऑनलाइन खेल सकते हैं। अब जो गेम होगा वो आपके कंप्यूटर पर इंस्टॉल नहीं होगा, वो किसी और कंप्यूटर पर इंस्टॉल होगा और वहाँ से जो आप इंटरनेट की हेल्प से क्या कर रहे हैं, उस गेम को एक्सेस कर रहे हैं, प्ले कर रहे हैं। तो इस तरीके से जो है आप क्या कर रहे हैं, एक तरीके से cloud computing का यूज़ कर रहे हैं। अब इसके अलावा मान लीजिए आपको डेटा स्टोर करना है तो आप चाहते हैं कि आपके कंप्यूटर में से डिलीट हो जाएगा, आप चाहते हैं उसको ऑनलाइन स्टोर करना, जैसे कि हम गूगल ड्राइव का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आप किसी सर्वर पे या किसी कंप्यूटर पर डेटा स्टोर करते हैं ऑनलाइन, तो वो भी आपका cloud computing का ही एग्जाम्पल हो जाता है। तो सिंपली हम कह सकते हैं cloud computing में आप डेटा को स्टोर कर सकते हैं ऑनलाइन, डेटा को एक्सेस कर सकते हैं या फिर जो है रिसोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको कंप्यूटर का एक्सेस करने वाला एग्जाम्पल बताया, इस तरीके से जो आप ऑनलाइन कंप्यूटर को भी एक्सेस कर सकते हैं। तो ये सब आ जाता है आपका cloud computing में, जिसमें कि आपके कंप्यूटर पर कुछ भी नहीं रहता है। अगर आप चाहें तो किसी कंप्यूटर को मोबाइल से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो यही कॉन्सेप्ट होता है आपका cloud computing का। अब जो cloud computing की सर्विसेज होती हैं बहुत सारी कंपनी प्रोवाइड करती हैं, जिनको कि क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर्स बोला जाता है। तो ये जो आपको बहुत सारे प्लान देते हैं जिसमें कि आप डेटा अपना स्टोर कर सकते हैं। जैसे कि हमारा जो नॉर्मली जीमेल होता है उसमें हमें क्या मिलता है, फिफ्टीन जी बी की स्टोरेज मिलती है। अगर आप चाहते हैं उससे ज़्यादा का डेटा स्टोर करना तो आपको क्या करना होता है, परचेस करना पड़ता है। मतलब कि डिफरेंट टाइप के प्लान मिल जाते हैं कि आप जो है कुछ पैसे दे के कुछ डेटा को जो है वहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप के प्लान होते हैं कि क्या चीज़ आपको एक्सेस करनी है, आप कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहते हैं, अपना डेटा स्टोर करना चाहते हैं, या फिर जो है किसी कंपनी की सर्विसेज को एक्सेस करना चाहते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपको प्लान मिल जाते हैं। तो क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं जो कि आपको क्लाउड सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। जैसे आज का टाइम में हॉटस्टार हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, तो इन पे जो वीडियोज़ होते हैं, जो मूवीज़ होती हैं, वो क्या होते हैं, उनके सर्वर पे स्टोर किए हुए होते हैं और वहाँ से हम क्या करते हैं, एक्सेस करते हैं। तो ये कंपनीज क्या करती हैं, इसके बदले में हमसे कुछ चार्जेस लेती हैं, मतलब कुछ पैसे हम देते हैं और उसके अकॉर्डिंग जो हम वहाँ पे कॉन्टेंट को एक्सेस कर पाते हैं। तो ये सब एक तरीके का एग्जाम्पल है cloud computing का, जिसमें कि आपके कंप्यूटर पर कुछ नहीं होता है, आप जो ऑनलाइन कंप्यूटर से डेटा को एक्सेस करते हैं या फिर वहाँ पर डेटा स्टोर करते हैं या फिर किसी और रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को cloud computing का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं cloud services की।
कि कौन कौन से टाइप की cloud services होती हैं। तो cloud services की अगर हम बात करें तो मेनली थ्री टाइप्स की होती हैं। पहली है आपकी सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस, जिसको कि शॉर्ट में SaaS बोल सकते हैं। दूसरी है इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस, जिसको कि हम शॉर्ट में IaaS बोल सकते हैं। और थर्ड है प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, जिसको कि हम शॉर्ट में PaaS बोल सकते हैं। तो इस तरीके से ये तीन टाइप की सर्विस होती हैं। तो चलिए इन तीनों को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस की। तो देखिए, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस की अगर हम बात करें तो ये एक तरीके की ऐसी सर्विस है जो कि ऑन डिमांड एक्सेस प्रोवाइड करती है किसका, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स का। मतलब कि यहाँ पे सर्विस में जो है आपको एप्लीकेशन यूज़ करने को मिल जाते हैं कुछ सब्सक्रिप्शन बेसिस पे। मतलब कि यहाँ पे जो यूज़र होता है उसको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर अगर हम बात करें, गूगल डॉक हो गया, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 हो गया, ड्रॉप बॉक्स हो गया। तो इस तरीके की जो सर्विसेज होती हैं, यहाँ पे होता क्या है कि आपको कुछ पैसे देने पड़ते हैं और उसके बदले में जो है आपको एप्लीकेशन यूज़ करने को मिलता है, या फिर आप कह सकते हैं सर्विस यूज़ करने को मिलती है, जहाँ पे कि जो एप्लीकेशन होगा वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होगा। जैसे कि अगर हम बात करें गूगल डॉक्स की, तो गूगल डॉक्स जो है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होता है सर्वर पर गूगल के, जिसको कि आप इंटरनेट की हेल्प से अपने मोबाइल फ़ोन पर या फिर कंप्यूटर पर एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन उसको यूज़ करने के लिए जो आपको क्या करना होता है, कुछ फ़ी देनी होती है। हालांकि अगर हम बात करें गूगल डॉक की तो ये आपका फ्री होता है। इसमें कुछ प्रीमियम फीचर होते हैं जो कि आपके पेड होते हैं, जिसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ता है। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट का 365 है, ये पूरी तरीके से पेड एप्लीकेशन है। अगर आपको इसको यूज़ करना है तो इसके लिए आपको पेमेंट करना होता है। तो जिस तरीके से आप प्लान लेंगे उस तरीके से जो आपको इसमें फीचर्स मिल जाएंगे और उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको वैलिडिटी मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो यूज़र होता है उसको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है या डाउनलोड कैसे करना है, ये ऑलरेडी आपको इंस्टॉल किया हुआ मिलेगा। बस आपको क्या चाहिए, एक मोबाइल फ़ोन या फिर जो है आपको कंप्यूटर चाहिए होगा जिसपे कि आप इसको एक्सेस कर पाएँ। तो इंटरनेट की हेल्प से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो इस टाइप की जो सर्विसेज होती हैं वो आती हैं SaaS की कैटेगरी में, जहाँ पे कि सिर्फ और सिर्फ आपको यूजेस के लिए एप्लीकेशन दिया जाता है, चाहे वो कोई एप्लीकेशन हो या फिर कोई सर्विस हो सकती है। जैसे कि डेटा को स्टोर करने की अगर हम बात करें या फिर डेटा को एक्सेस करने की बात करें, तो दोनों ही केसेस में जो है आपको सिर्फ सर्विस को एक्सेस करने का राइट मिलता है कि आप उस सर्विस को एक्सेस कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे उसमें कुछ मॉडिफिकेशन आप नहीं कर सकते। खाली जो सॉफ्टवेयर होगा, जो एप्लीकेशन होगा या जो सर्विस होगी, बस वो आप यूज़ कर पाएंगे और उस सॉफ्टवेयर में जो है आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। जैसा कंपनी ने कॉन्फ़िगर किया हुआ है वैसे ही आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि SaaS क्या होता है, मतलब कि सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस क्या होता है। यहाँ पे सिंपली आपको सॉफ्टवेयर जो है वो यूज़ करने के लिए मिल जाता है, या फिर आप कह सकते हैं सर्विस यूज़ करने के लिए मिल जाती है। बात करते हैं सेकंड cloud services के बारे में, जो कि है आपकी प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, यहाँ पे आपको पूरा एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। मतलब कि इस सर्विस में जो है यूज़र क्या कर सकता है, इंस्टॉल कर सकता है और एग्जीक्यूट कर सकता है एप्लीकेशन को। मतलब कि अगर आप चाहते हैं कि अपने मर्जी के अकॉर्डिंग जो है आप एप्लीकेशन वहाँ पे इंस्टॉल कर पाएँ, जो आपको प्लेटफॉर्म मिलेगा वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, खुद के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं और उसको एग्जीक्यूट करा सकते हैं। मतलब कि अपने अकॉर्डिंग जो है आप एप्लीकेशन को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, एक तरीके से आपको ऐसा इंटरफेस प्रोवाइड किया जाता है या फिर आप कह सकते हैं ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाता है जहाँ पे कि आप सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं, उनको एग्जीक्यूट करा सकते हैं और उसमें कोई भी प्रोग्रामिंग करना चाहें वो प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, एप्लीकेशन कोड टेस्ट कर सकते हैं या फिर जो है न्यू एप्लीकेशन वहाँ पर डेवलप कर सकते हैं। तो इस टाइप की सर्विसेज यहाँ पे मिल जाती हैं। तो जब इस टाइप की सर्विस जो है कोई भी क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर प्रोवाइड करता है तो उसको बोला जाता है प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। मतलब कि आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दिया गया और आप उसको जैसे चाहें वैसे यूज़ कर सकते हैं। उस पर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कीजिए, सॉफ्टवेयर को एग्जीक्यूट कराइए, प्रोग्रामिंग कीजिए, जो चाहे आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है वहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को पास भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं थर्ड टाइप के क्लाउड सर्विस के बारे में, जो कि है आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, इसमें जो है आपको पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें कि आपका सर्वर भी हो सकता है या फिर आपको वर्चुअल कंप्यूटर भी प्रोवाइड किया जा सकता है, जहाँ पे कि आप क्या कर सकते हैं, पूरी तरीके से अपना डेटा स्टोर कर सकते हैं, डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं और जो भी चीज़ें आप वहाँ पे इंस्टॉल करना चाहें वो कर सकते हैं। मतलब कि आप कह सकते हैं कि एक तरीके से आपको वर्चुअल कंप्यूटर मिल जाता है कि वो कंप्यूटर आपके लिए कॉन्फ़िगर करके दे दिया गया है, आप उसको जैसे चाहें वैसे यूज़ कीजिए। मतलब कि जो ऑपरेशन आप परफॉर्म करना चाहते हैं वो वहाँ पे कर सकते हैं। तो इस टाइप की सर्विस में होता क्या है, जो सिस्टम होता है उसको आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगर करके आपको दिया जाता है। मतलब कि आपको जैसे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सिस्टम चाहिए, जैसे आपका स्टोरेज चाहिए, वैसा आप ले सकते हैं। आज के टाइम में देखिए वर्चुअल जो पीसीज होती हैं, वर्चुअल जो मशीन्स होती हैं, उनका कॉन्सेप्ट चल रहा है। अगर आप चाहें तो माइक्रोसॉफ्ट का सिस्टम खरीद सकते हैं ऑनलाइन, जिसको कि आप अपने मोबाइल से यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि पूरे तरीके से वो कंप्यूटर होगा और सारे टास्क वही परफॉर्म होंगे जो आप एक कंप्यूटर पर करते हो। कोई भी एप्लीकेशन उस पर चला सकते हो, कोई भी सॉफ्टवेयर उस पर टेस्ट कर सकते हो, या फिर कोई भी टास्क आप वहाँ पे कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जो कि आपको इस टाइप की सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें होता क्या है, जो कंप्यूटर आपको मिलता है यूज़ करने के लिए वो आपका किसी भी लोकेशन पे हो सकता है। मतलब कि वो आपका रिमोट लोकेशन पे हो सकता है। मान लीजिए आप इंडिया से हैं तो हो सकता है वो कंप्यूटर आपका अमेरिका में रखा हुआ हो और जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से कॉन्फ़िगर किया हुआ होगा और जो टास्क आप चाहें अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उस पर एग्जीक्यूट करा सकते हैं। मतलब कि एप्लीकेशन को रन कराना चाहें तो एप्लीकेशन रन करा सकते हैं, जैसे चाहें आप वैसे उसको यूज़ कर सकते हैं। पूरी तरीके से आपको फ्रीडम वहाँ पे मिल जाती है। तो इस तरीके से इस सर्विस में आपको पूरा एक तरीके से कंप्यूटर मिल जाता है जिसमें कि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वर्क कर सकते हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को ये क्लाउड सर्विस भी समझ में आ गई होगी। तो स्टूडेंट इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ग्रिड कंप्यूटिंग को, कि ग्रिड कंप्यूटिंग क्या होती है। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.